नमस्कार, अभिवादन। आज मैं चर्चा करूंगा Veer Gatha project three point zero के अंतर्गत my government portal पर हम अपने विद्यार्थियों का नामांकन किस प्रकार करेंगे। हम किसी भी सर्च इंजन पर जाएंगे जैसे गूगल, क्रोम, और उस पर टाइप करेंगे माई गवर्नमेंट डॉट इन। जैसे ही हम माई गवर्नमेंट डॉट इन पर जाते हैं, एक सुंदर सा पेज सामने आता है और हम उस पर यदि पहले से हमारी लॉगिन आईडी बनी है तब कोई बात नहीं, नहीं तो हमें अपने आप को रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर पर क्लिक करते के साथ हमारे सामने एक सुंदर पेज खुलकर सामने आएगा। Full name, email, India, mobile number, date, month, year, अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना जेंडर हम सेलेक्ट करेंगे और अगर आपके पास कोई REFERAL CODE है तब डालेंगे, अगर नहीं है तो हम उसको पेस्ट नहीं करेंगे। मेरा REFERAL CODE है six two W nine A Q, उसको आप यूज कर सकते हैं और अपना अकाउंट को आप क्रिएट कर लेंगे। एक दूसरा तरीका भी है कि गूगल पर जाकर आप सीधा टाइप करेंगे Veer Gatha project three point zero. जैसे ही Veer Gatha three point zero आप टाइप करेंगे, ऊपर फर्स्ट जो विंडो ओपन होगी उस पर आप क्लिक करेंगे, आप सीधा Veer Gatha three point zero के पोर्टल पर पहुंच जाएंगे जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। ठीक, आप वहां से सीधा लॉगिन भी कर सकते हैं। क्योंकि आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आप अपनी मेल आईडी के द्वारा आपने जो अभी पासवर्ड आईडी बनाया है उसको डालकर अपना mail I D password user I D डाला, अपना पासवर्ड डाला और आप कर सकते हैं। आप डायरेक्ट भी मेल के द्वारा लॉगिन विद ओ टी पी कर सकते हैं और आप जैसे ही उस पर लॉगिन विद पासवर्ड करेंगे आपका अकाउंट रेडी हो जाएगा और आप प्रतिभाग करने के लिए तैयार हो जाएंगे। अब आप देखिए, क्योंकि मेरा नामांकन पहले से है, थोड़ा सा सबमिट मैं कर चुका हूँ, नहीं तो आपको अपने कॉलेज का यूडाइस नंबर इस पर डालना होगा और आप सबमिट सबमिट your entry पर क्लिक करेंगे। सबमिट your entry पर क्लिक करते के साथ ही वो आपसे आपका विवरण लेना शुरू कर देगा। मैंने बताया क्योंकि एक पेज आगे से बता रहा हूँ, नहीं तो आपका अपना प्रिंसिपल का नाम, यूडाइस नंबर, वो सब आपको फीड करना पड़ेगा। आप इसकी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं अपने अनुसार, इंग्लिश या हिंदी, जो भी आप करना चाहें। मैं हिंदी में करूंगा तो मैं हिंदी पर इसे क्लिक कर लेता हूं। जब मैं हिंदी पर क्लिक करता हूं तो ये पूरा का पूरा पेज हिंदी में आना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए ये पेज हिंदी में कन्वर्ट हो गया। वो मुझसे पूछ रहा है क्लास कैटेगरी, क्योंकि हम चार कैटेगरी में बच्चों का प्रतिभाग कराएंगे। कक्षा तीन से कक्षा पाँच तक क्या एक बच्चे का एंट्री कर पाएंगे, कक्षा छः से आठ का एक बच्चा, कक्षा नौ से दस का एक बच्चा, कक्षा ग्यारह से बारह का एक बच्चा। यदि मेरा कॉलेज केवल छः से बारह का है तो मुझे चार बच्चे लेने होंगे। मैं छः से आठ का एक बच्चा मुझे लेना होगा, एक नौ से दस का, एक ग्यारह से बारह का, और दूसरा चौथा बच्चा मैं किसी भी क्लास का ले सकता हूँ।
इसी प्रकार अगर कोई कॉलेज केवल नौ से दस चलता है तो हम कक्षा नौ का एक बच्चा लेंगे, कक्षा दस के तीन बच्चे, या कक्षा दस का एक बच्चा, कक्षा नौ के तीन बच्चे, या दोनों कक्षाओं के दो दो बच्चे। इस प्रकार अधिक से अधिक चार बच्चों का नामांकन हम कराएंगे। आइए मैं एक बच्चे का नामांकन करने की बात करता हूँ। मैं मान लीजिए कक्षा ग्यारह से कक्षा बारह के एक बच्चे को सेलेक्ट करता हूँ। तो जैसे ही मैं उसको एंट्री दूंगा तो वहाँ से एक फेज खुलेगा। देखिए ये फेज ओपन हुआ। सबसे पहली एंट्री क्लास कैटेगरी, वो बच्चा क्लास ग्यारह बारह का मैंने चुनाव किया था। एक्टिविटी, चार एक्टिविटी चल रही हैं। पोएम, यानी जो हमारे वीर विजेता हैं, वीर पदक के विजेता हैं, उनके बारे, उनके सम्मान में कोई पोएम, उनको प्रेरित करते हुए कोई पोएम, उनकी उनके द्वारा किए गए कार्यों का हम पर क्या इफेक्ट पड़ा उसके उसको संदर्भ करते हुए पोएम या कोई पैराग्राफ या पेंटिंग या ड्राइंग या वीडियो, है ना। मान लीजिए मुझे उसकी पेंटिंग या पैराग्राफ पे लिखना है, तो वो मानेगा कि कोई फाइल चूज करनी होगी। यानी हमें क्या करना है, जो बच्चा हमारे विद्यालय में प्रथम आया है उसको हमने टाइप कर लिया, लिख लिया, या उसके पेज का फोटो खींच लिया जे पी ई जी फॉर्मेट में, या पी डी एफ बनाई जो चार एम बी तक की हो। वो फाइल पहले से बनी बनाई आपके लैपटॉप या मोबाइल में होनी चाहिए। यहाँ से फाइल चूज करेंगे और फाइल को अपडेट कर देंगे। क्या टॉपिक था, क्या लैंग्वेज उस बच्चे की थी, है ना, हिंदी या इंग्लिश या कोई अदर लैंग्वेज, या नाम क्या है उसका बच्चे का, और उसके फादर का या गार्जियन का नाम क्या है, उसका जेंडर हम सेलेक्ट करेंगे, क्लास सेलेक्ट करेंगे, है ना, और उसको हम सबमिट कर देंगे। और मान लीजिए आप बच्चे ने कोई वीडियो बनाया है, कोई मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन बनाया है, तो अब क्या होगा, आप देखेंगे वो मांग रहा है वीडियो यूट्यूब you R L. उस वीडियो को जो बच्चे ने बनाई है या जो शिक्षक की मदद से बनाई है, तो उसको यूट्यूब पे हम पहले अपलोड करेंगे, उसका यू आर एल लेंगे और तब सब चीज़ें वो फेड कर देंगे। इस प्रकार दूसरा बच्चा लेंगे तो नाइन्थ टेंथ का बच्चा ले लेंगे, उसके बारे में भी सेम प्रोसेस होगा। फिर इसी प्रकार क्लास सिक्स टू एट का बच्चा लेंगे, वही प्रोसेस होगा, और हम चार बच्चों का नामांकन यहाँ इजीली कर पाएंगे। अब आप ये देखेंगे कि अगर हम इसी पोर्टल पर जाकर डिफरेंट जानकारी भी लेना चाहते हैं कि क्या टॉपिक है, क्या कैटेगरी है, तो उसको आराम से अपनी भाषा में आप चेंज कर सकते हैं, है ना। जैसे कि आप उसे हिंदी से इंग्लिश हिंदी में कन्वर्ट करना चाहें तो आप हिंदी में भी ले सकते हैं और पूरी जानकारी पोर्टल की आपको हिंदी में भी मिलेगी। आप ये देखिए कि VEER GATHA परियोजना की स्थापना दो हज़ार इक्कीस में हुई, है ना। तो इस प्रकार पूरी डिटेल, कौन सी श्रेणी है, है ना, कक्षा तीन से कक्षा पाँच के बच्चे एक सौ पचास शब्दों में अपनी कविता या पैराग्राफ लिख सकते हैं, किसी विजेता के सम्मान में, किसी शूरवीर के सम्मान में कोई पेंटिंग बना सकते हैं, ड्राइंग। कक्षा छः से आठ के बच्चे तीन सौ शब्दों में, कक्षा नौ से कक्षा दस के बच्चे सात सौ पचास शब्दों में, कक्षा ग्यारह से बारह के बच्चे एक हज़ार शब्दों में। और डिफरेंट टॉपिक भी कुछ दे रखे हैं, सुझाव देने वाले टॉपिक क्या हैं, है ना। अगर रानी लक्ष्मीबाई मेरे सपने में आई थी, वह चाहती थी कि मैं अपने देश की सेवा करूं, कैसे करूं, क्या चाहती थी, समय सीमा भी दी है कि एक विद्यालय स्तर पर केवल पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस तक यह गतिविधि आयोजित होगी, है ना। किस प्रकार आयोजित होगी इसे आप डिटेल में जाकर इसे पढ़ सकते हैं। सत्रह सितंबर से सत्रह अक्टूबर तक जिला स्तरीय मूल्यांकन होगा और उन्नीस अक्टूबर से दस नवंबर तक क्या होगा, प्रदेश स्तरीय फिर राष्ट्रीय स्तरीय मूल्यांकन होगा। साथ ही साथ मूल्यांकन के तीन स्तर हैं, आपने देखा ही, जिला स्तर, राज्य स्तर और राष्ट्रीय स्तर। पुरस्कार क्या क्या होंगे वो भी आपको दिए गए हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर सौ विजेताओं को पुरस्कृत किया जाएगा, प्रत्येक श्रेणी से पच्चीस विजेता, राज्य स्तर पर आठ विजेता को प्रत्येक श्रेणी से दो विजेता और जिला स्तर पर चार विजेता को चुना जाएगा, यानी प्रत्येक श्रेणी से एक जिले में हमारा शूरवीर होगा, है ना। कुछ जो दिशा निर्देश दिए हैं सबमिट करने से पहले उनको भी आप पढ़ लेंगे कि J P G form, P D F form में चार एम बी तक की फाइल अपलोड होगी, है ना। अगर किसी प्रविष्टि में कोई सबमिशन नहीं नहीं दिया जाना है तो उसे खाली छोड़ देना है, ठीक। हाँ, आपका जो मूल्यांकन राष्ट्रीय स्तर पर या जिला स्तर पर होगा वो किस आधार पर होगा, अभिव्यक्ति की मौलिकता के आधार पर। आपका प्रेजेंटेशन कैसा है, आपका सपोर्ट कैसा है, तर्क कैसे हैं, आपने जो इमेज बनाई है या जो आपने लेख लिखा है वो क्या लॉजिकली सही है, क्या उसमें अभिव्यक्ति बहुत प्रभावशाली है, क्या आपकी सामग्री बहुत अच्छी तरह से व्यवस्थित है। ऐसा तो नहीं है कि आपका अव्यवस्थित रूप में आपने सामग्री दे दी। और रिलीवेंट कितना है आपका सब्जेक्ट, है ना। आपने पर आपने टॉपिक तो बहुत अच्छा लिखा पर वो किसी के सम्मान में किसी सैनिक का वीर पदक उसमें हो ही ना, विषय की आपकी रिलेवेंट होना चाहिए ना। तो इस प्रकार हर प्रत्येक के लिए मूल्यांकन में अभिव्यक्ति की मौलिकता, प्रेजेंटेशन, आपका काव्य उपकरण कैसा है, है ना, रिलीवेंसी कैसी है, वो सब देखा जाएगा और उसी के आधार पर आपका चयन होगा, है ना। तो इसका आप अध्ययन करेंगे और मैं सभी शिक्षकों, सभी प्रिंसिपल से मेरा निवेदन कि अधिक से अधिक प्रतिभाग कराएं, अपने विद्यालय के अधिक से अधिक बच्चों को अवसर दें और उसके बाद अपने चार विजेताओं को, अपने विद्यालय के चार विजेताओं का पोर्टल पर अपलोड करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।